डेट है आज 21 फरवरी 2022। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है रिवार्ड प्रोजेक्ट, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी एक लोन एग्रीमेंट साइन हुआ है वर्ल्ड बैंक के साथ और तीन इसमें स्टेक होल्डर हैं, एक हमारी central government, government of Karnataka, state government of Orissa. इन तीनों के साथ वर्ल्ड बैंक ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, लोन का समझौता, यानी कि लोन प्रोवाइड करेगा वर्ल्ड बैंक सेंट्रल गवर्नमेंट को, कर्नाटक और उड़ीसा स्टेट को। कितना लोन देगा? 115 मिलियन डॉलर का लोन देगा, 115 मिलियन डॉलर का। किस लिए? रिवार्ड प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए। और रिवार्ड क्या है ये? Rejuvenating watershed for agricultural resilience through innovative development. Government of India इसके थ्रू जो ये लोन दिया जाएगा, इसके थ्रू 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर की डिग्रेडेड लैंड को दोबारा से रीस्टोर करेगा। डिग्रेडेड लैंड का मतलब है, मान लो कोई मिट्टी है, यहाँ पे भूमि है, वहाँ पे सॉइल इरोजन हो गया, मृदा अपरदन हो गया, यहाँ से सॉइल खराब हो गई और अब ऐसी सॉइल हो गई है मिट्टी के यहाँ पे कोई भी फसल उगाई नहीं जा सकती, कोई भी पेड़ पौधा उगाया नहीं जा सकता, ऐसी भूमि को बोलते हैं डिग्रेडेड लैंड। तो ऐसी डिग्रेडेड लैंड को 2030 तक आते आते 26 मिलियन हेक्टेयर की भूमि को रीस्टोर करेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और इसकी वजह से फार्मर की इनको इनकम को भी, फार्मर की जो आमदनी है उसको भी डबल किया जाएगा, किसान की इनकम को डबल किया जाएगा 2022-23 तक। 2022-23 तक का मतलब है 31 मार्च 2023 तक, जब 2022 का फाइनेंशियल ईयर खत्म होगा। ये टारगेट है इंडिया का, इंडिया के किसानों के इनकम को डबल करने का। इसके थ्रू जो लोन दिया जाएगा ये रिवार्ड प्रोजेक्ट में, रिवार्ड प्रोजेक्ट में देखो, एक तो ये वाटर शेड रेजुविनेट करना एग्रीकल्चर के लिए, यानी कि कृषि के लिए वाटर शेड का मतलब ये है, वाटर शेड जैसे ये एरिया है यहाँ पे कैनाल वगैरह बनाना, यानी कि नदी नालों से जोड़ के कैनाल नहर बनाना, और यहाँ एग्रीकल्चर के लिए पानी उपलब्ध हो सके, यानी कि पानी का मैनेजमेंट करना है। और कोई यहाँ पे कैनाल है या कोई और स्ट्रीम है या रिवर है या छोटा नाला है या तालाब है या नहर है या लेक है, झील है, तो इन सबको रेजुविनेट करना। रेजुविनेट का मतलब दोबारा से रिकवर करना, इनको इफेक्टिव वाटर शेड मैनेजमेंट करना, ताकि यहाँ पे रेन फेड एरियाज में भी लाइवलीहुड को इंक्रीज किया जा सके, इन्हेंस किया जा सके लोगों की, और फूड सिस्टम को मोर रेजिलेंट बनाया जा सके। यानी कि एक तरह से हमारे इंडिया में फूड सिक्योरिटी को और ज़्यादा से प्रमोट करेंगे इसके द्वारा। साइंस बेस्ड प्लानिंग होगी, इसको अडॉप्ट किया जाएगा पूरी कंट्री में हमारी, और सारे जितने भी स्टेट हैं उनको प्रमोट किया जाएगा पार्टिसिपेट करने के लिए कि इस वाटर शेड डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करें। जो ये वर्ल्ड बैंक की ब्रांच है, देखो वर्ल्ड बैंक में पांच ऑर्गेनाइजेशन है जिनको मिला के वर्ल्ड बैंक बोलते हैं, और वर्ल्ड बैंक के बारे में आपको डिटेल में जानना है तो इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में लेक्चर पड़ा हुआ वो देख सकते हो। वर्ल्ड बैंक की एक ब्रांच है I B R D, International Bank for Reconstruction and Development ये फाइनेंस करेगा, ये लोन दे रहा है, कर्नाटक को देगा 60 मिलियन डॉलर का, जो रुपए में हम कीमत देखें तो चार सौ तिरपन पॉइंट फाइव करोड़ की है इंडियन रुपीज़ में। उड़ीसा को देगा 49 मिलियन डॉलर और बाकी का 6 मिलियन डॉलर देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को। ये लैंड रिसोर्सेज डिपार्टमेंट को देगा। इतना लोन है डॉलर वन वन फाइव मिलियन का, ये लोन प्रोवाइड करेगा। पंद्रह साल का मैच्योरिटी पीरियड है, मतलब पंद्रह साल में लौटाना है ये, जिसको देगा इंडिया और कर्नाटक और उड़ीसा को। और इसमें ग्रेस पीरियड है 4.5 ईयर का। ग्रेस पीरियड का मतलब है जब लोन देने का, वापस चुकाने का टाइम खत्म हो गया, यानी कि साढ़े चार साल तक पेनल्टी नहीं लगेगी, साढ़े चार साल तक उसे और टाइम दे दिया गया ताकि वो लोन को वापस लौटा सके स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट। नेक्स्ट टॉपिक है India UAE virtual summit. Prelims और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है ये। अभी यूएई और इंडिया का एक वर्चुअल समिट हुआ है। वर्चुअल समिट मतलब ऑनलाइन मीटिंग हुई है। इंडिया की तरफ से नरेंद्र मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया है और अबू धाबी यानी कि यूएई, यूएई के जो प्रिंस हैं, crown prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. UAE आप जानते हो कहाँ पे है, ये वर्ल्ड मैप देखो, यहाँ पे सऊदी अरेबिया के पास यूएई, इस कंट्री के साथ वर्चुअल समिट हुआ है। इन दोनों ने जॉइंट विजन स्टेटमेंट जारी की। जॉइंट विजन स्टेटमेंट जो जारी की उसका नाम है advancing the India and UAE comprehensive strategic partnership new frontier new milestone. ये पूरा याद करने की जरूरत आपको है नहीं, बस इतना याद रखो जॉइंट स्टेटमेंट या इन्होंने इशू की है। और इसका मतलब क्या है जॉइंट स्टेटमेंट का, आपस में भाई साहब फ्यूचर पार्टनरशिप बढ़ाएंगे आपस में पार्टनरशिप, ताकि ट्रेड और बढ़ सके, ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, व्यापार, निवेश, इनोवेशन, इनको डेवलप किया जा सके। जैसे और भी कई सारे डिफरेंट डिफरेंट डाइवर्स सेक्टर हैं, उनमें एक दूसरी कंट्री के बीच में पार्टनरशिप करनी है, इकॉनमी में, एनर्जी में, क्लाइमेट एक्शन के लिए, टेक्नोलॉजी में, skills, education, food security, health care, defence security, इन सब में पार्टनरशिप और इंक्रीज करेंगे, प्रमोट करेंगे एक दूसरी कंट्री के बीच में ये दोनों। इंडिया और यूएई के बीच में सेपा भी साइन हुआ। सेपा का मतलब है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। ये एग्रीमेंट क्या होता है, इस एग्रीमेंट में मार्केट एक्सेस ज़्यादा बढ़ाई जाती है, इन्हेंस की जाती है और टैरिफ को रिड्यूस कर दिया जाता है। टैरिफ मतलब टैक्स जो लगता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी जो लगती है एक दूसरी कंट्री से जब व्यापार करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, तो उस टैक्स को घटा दिया जाएगा, रिड्यूस कर दिया जाएगा और एक दूसरी कंट्री में मार्केट एक्सेस की जाएगी। जो सेपा है इसकी वजह से एक दो एक दूसरी कंट्री के बीच में जो बायलेटरल ट्रेड है इंडिया और यूएई के बीच में, वो अगले पाँच साल में हंड्रेड बिलियन डॉलर हो जाएगी। अभी कितनी है, सिक्सटी बिलियन डॉलर है दोनों कंट्रीज के बीच में इतनी ट्रेड होती है, और ये हंड्रेड बिलियन डॉलर तक अगले पाँच साल में हो जाएगी। और क्या हाईलाइट है, इन दोनों ने देखो एक स्टैंप भी जारी की है, स्टैंप जो स्टैंप होती है ना, पोस्ट ऑफिस की स्टैंप होती है, जैसे ऐसे स्टैंप जारी की है। इंडिया के 75 साल हो चुके हैं इंडिपेंडेंस के आज़ादी के, तो 75 साल के ओकेजन में इंडिया के लिए एक स्टैंप जारी की, और यूएई को भी बने 50 साल पूरे हो चुके हैं, तो एक कॉमेमोरेटिव स्टैंप जारी की है दोनों ने, दोनों कंट्रीज के लिए। दो एमओयू साइन हुए हैं। एमओयू का मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, यानी कि एक एग्रीमेंट, समझौता साइन हुआ है, दो दोनों ने साइन किए हैं, ये दोनों एग्रीमेंट साइन हुए, अनाउंस किए हैं, वर्चुअल समिट हो जो हुआ है उसी में। और दो एग्रीमेंट ऐसे साइन हुए हैं दोनों कंट्रीज के बीच में, जो कंपनी है उन कंपनी के बीच में भी और सिटीज़ के बीच में, जैसे इंडिया की गिफ्ट सिटी है गुजरात में और अबू धाबी की ग्लोबल मार्केट है, इन दोनों के बीच में साइन हुआ है। एक ये है अपेडा एंड डीपी, अपेडा हमारे इंडिया की है और DP World and Al Dahra on food security corridor initiative, ये यूएई का, इन दोनों के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है। दो और एमओयू साइन हुए हैं एग्रीमेंट, एक क्लाइमेट एक्शन के लिए, दूसरा एजुकेशन के लिए, एक दूसरी कंट्री का सहायता करेंगे ये दोनों एग्रीमेंट। नेक्स्ट टॉपिक है क्राइटोडेक्टिलस एक्सरसाइटस, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है एनवायरनमेंट में। कुछ हर्पेटोलॉजिस्ट की टीम थी, हर्पेट, हर्पेटोलॉजिस्ट का मतलब है जो रेप्टाइल्स वगैरह के बारे में खोज करते रहते हैं, रिसर्चर। रेप्टाइल मतलब रेंगने वाले, रेंगने वाले जो कीड़े होते हैं ना, कीड़े मकोड़े या एनिमल्स, जैसे सांप हो गया, स्नेक या छिपकली हो गई, समझ रहे हो, या वो होता है करकेटा बोलते हैं उसे, क्या बोलते हैं भूल गया यार क्या नाम है उसका जीव का, समझ तो गए ना आप। रेप्टाइल का मतलब जो सांप की तरह पेट के बल चलते हैं, पैर नहीं होते, या पैर होते हैं फिर भी वो चिपक के चलते हैं ज़मीन से, तो ऐसे जीवों को बोलते हैं रेप्टाइल्स। और जो इनकी रिसर्च करते हैं, रिसर्चर होते हैं यानी कि साइंटिस्ट होते हैं, उनको बोलते हैं हर्पेटोलॉजिस्ट। हर्पेटोलॉजिस्ट इनकी कुछ टीम थी, इन्होंने एक नई टाइप की छिपकली ढूंढी है। छिपकली, छिपकली तो जानते हो आप, घरों में जो रहती है, अरे ये मिट क्यों नहीं रहा यार, छिपकली जो होती है इसको गैको भी बोलते हैं, गैको, बेंट टॉड गैको इसका नाम है, और इसका जो साइंटिफिक नाम है वो है क्राइटोडेक्टिलस एक्सरसाइटस। ये नाम क्यों रखा है इसका भी रीजन है, पढ़ेंगे हम। ये बेंट टोड गैको या क्राइटोडेक्टिलस एक्सरसाइटस ये ढूंढिए मेघालय की उमरोई मिलिट्री स्टेशन से। मिलिट्री का, हमारे मिलिट्री का स्टेशन है वहाँ पे, कैंप है, उमरोई नाम की जगह है मेघालय में, वहाँ से ढूंढिए ये। ये है भाई साहब छिपकली गैको जो दिखाई दे रही है आपको। इसका साइंटिफिक नेम जो क्राइटोडेक्टिलस एक्सरसाइटस रखा है, ये इंग्लिश नाम है जो Indian army bent toed gecko, इस नाम से भी जान सकते हैं इसको, क्योंकि जो एक्सरसाइटस है ना, इसका लैटिन भाषा में इसका मतलब आर्मी है, आर्मी।
एक्सरसाइटस का। लैटिन भाषा का मतलब क्या है भाई साहब? ये देखो, ये वाला जो एरिया है नॉर्थ और साउथ अमेरिका के बीच वाला, इसको लैटिन अमेरिका बोलते हैं और यहाँ पे जो भाषा बोली जाती है उसको लैटिन अमेरिकन बोलते हैं भाषा। तो लैटिन अमेरिकन भाषा में एक्सरसाइटस का मतलब है आर्मी, इसलिए ये रीजन है इसका नाम रखने का एक्सरसाइटस। और दूसरा रीजन ये भी है क्योंकि ये आर्मी के कैंप के पास मिली है ना मेघालय में, उमरोई स्टेशन है जो वहाँ पे, तो ये दूसरा रीजन ये भी है। और नॉर्मल इसका नाम बेंट टोड गैको है, बस इतना याद रखना। बेंट टोड गैको क्या है? ये छिपकली की प्रजाति है जो मिली है। और भी कई स्पीसीज यहाँ पे मिले हैं। एक यूरोपियन जर्नल है, जर्नल का मतलब होता है एक पत्रिका जो जारी होती है महीने में, पंद्रह दिन में, सप्ताह में पब्लिश हुई थी, उसमें ये स्टडी पब्लिश हुई थी, जारी की गई थी। ये मिजोरम की एक सियाहा डिस्ट्रिक्ट भी है, सियाहा डिस्ट्रिक्ट, वहाँ सियाहा डिस्ट्रिक्ट में एक और वैरायटी मिली है गैको की, यानी कि छिपकली की, क्राइटोडेक्टिलस सियाहेंसिस। तो सियाहेंसिस इसलिए नाम रखा क्योंकि सियाहा डिस्ट्रिक्ट में मिली है। एक और प्रजाति मिली है मिजोरम के लुंगलेई टाउन में, इसका नाम रखा है क्राइटोडेक्टिलस लुंगलेंसिस। तो ये क्राइटोडेक्टिलस लुंगलेंसिस ये नाम आ जाए ना, बस आपको याद रखना क्या है ये, लिजार्ड, लिजार्ड या छिपकली की प्रजाति है ये। इंडिया में ऐसी 40 स्पीसीज हैं जिनमें ये बेंटोड गैको भी है और नॉर्थ ईस्ट में लगभग 16 स्पीसीज पाई जाती हैं ऐसी गैको की छिपकली की। नेक्स्ट टॉपिक है ग्रेट बैकयार्ड बर्ड काउंट। ये एक एक्सरसाइज है पक्षियों की गिनती करने की, बर्ड काउंट करने के लिए एक्सरसाइज है जिसका नाम है GBBC, great backyard bird count. पहले दिन से स्टार्ट होती है और लगभग चार दिन तक चलती है, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, अठारह फरवरी से लेकर इक्कीस फरवरी तक ये चल रही है एक्सरसाइज। और ये कहाँ से शुरू हुई है? कर्नाटक में जो मैसूरू है, मैसूरू में या मैसूर बोलते हैं हिंदी में, मैसूर से स्टार्ट हुई है, किक्ड ऑफ मतलब स्टार्ट हुई है। और ये वहाँ की जो लेक है, झील, झील के आसपास जो भी यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी है उसमें जो भी जीव जंतु ये रहते हैं, पक्षी वगैरह, इनको काउंट करेंगे। यहाँ पे एक कुक्कर हल्ली, कुक्कर हल्ली लेक है, देखो ये लोकेशन आपको याद रखनी है, मैच द फॉलोइंग में पूछ लेते हैं। कुक्कर हल्ली लेक कहाँ पे? मैसूर में, यानी कि कर्नाटक में है। ये ट्वेंटी फिफ्थ एनुअल एक्सरसाइज है जो अभी चल रही है जीबीबीसी। इसमें बर्ड को काउंट किया जाता है और इसमें दो ऑर्गेनाइजेशन है, ई बर्ड इंडिया और बर्ड काउंट इंडिया। ये दो संस्था इसको कोऑर्डिनेट करती हैं काउंट करने के लिए। और कई सारी लेक है जिन पे ये एक्सरसाइज की जाती है, जैसे कर्नाटक में ये सारी lake, Kukkarahalli lake, Hebbal lake, Karanji lake, Muggan Hundi lake, Lingam Buddhi lake, ये थिप्पाईयाना कैरई, ये आपको याद रखने कहाँ पे, कर्नाटक में। इनका स्नैपशॉट लिया जाता है और बर्ड की पॉपुलेशन को काउंट किया जाता है, जिसकी वजह से जो बर्ड की पॉपुलेशन कितनी कहाँ पे, उसकी वजह से इकोसिस्टम को सपोर्ट किया जाता है, उनके लिए कुछ स्टेप उठा सकें कंजर्व करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए, संरक्षित करने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है interoperable criminal justice system project.
Prelims और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। ये सिस्टम क्या है? देखो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम तो आप जानते हो, आपराधिक न्याय सिस्टम, और इंटरऑपरेबल मतलब कई सारे जो डिपार्टमेंट रहेंगे, प्लेटफॉर्म रहेंगे, उनको इंटरऑपरेबल बनाना है, यानी कि एक इंफॉर्मेशन सिर्फ एक प्लेटफॉर्म पे दर्ज की जाए और सारे प्लेटफॉर्म पे वही इंफॉर्मेशन यूज की जाए। ये 2022-23 से लेके 2025-26 तक इंप्लीमेंट किया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसके लिए टोटल कॉस्ट 3375 अलोकेट किए, 3375 करोड़, इतना इसके इंप्लीमेंटेशन में लागत आएगी। फेज टू में भी ICGS interoperable criminal justice system project है, इसमें स्टेप लिए जाएँगे मॉडर्न पुलिसिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए। और ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम का मतलब है सारा जो एक्सपेंडिचर खर्चा आएगा, इसका एक्सपेंडिचर वो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगी और सेंट्रल गवर्नमेंट ही इंप्लीमेंट करेगी। और एक होती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, उसमें दोनों करती हैं, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों खर्चा उठाती हैं, दोनों ही लागू करती हैं, लेकिन ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। इस ये स्कीम में क्या है, एक डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, क्लाउड बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर जो हाई स्पीड कनेक्टिविटी के साथ होगा, ऐसा क्लाउड सिस्टम होगा। यानी कि एक मान लो ये प्लेटफॉर्म है, सारी जो एक प्लेटफॉर्म पे इंफॉर्मेशन होगी, सारी प्लेटफॉर्म पे जिसको भी चाहिए वो सारी इंफॉर्मेशन यूज की जाएगी एक प्लेटफॉर्म की। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है, ये रेस्पॉन्सिबल होगा इसको इंप्लीमेंट करने के लिए। किसके साथ मिलके? नेशनल इंफॉर्मेटिंग सेंटर के साथ मिलके। यानी कि इसको लागू कौन करेगा? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो और नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर, दोनों मिलके इसको लागू करेंगे। और स्टेट और यूनियन टेरिटरी के साथ मिलके इसको लागू किया जाएगा, इंप्लीमेंट किया जाएगा। जो inter operable criminal justice system है, एक नेशनल प्लेटफॉर्म होगा, आईटी इनेबल्ड सिस्टम होगा। इसके फाइव पिलर होंगे। पाँच पिलर कौन कौन से? एक तो police, crime and criminal tracking and network system, police होगा। एक ई फॉरेंसिक और फॉरेंसिक लैब। फॉरेंसिक मतलब साइंटिफिक जांच करते हैं, जैसे मान लो कोई क्राइम किया है किसी क्रिमिनल ने, अपराधी ने क्राइम कर दिया, अपराध मर्डर कर दिया, तो उसके मान लो कोई फिंगरप्रिंट लेके आए तो वो लैब में जो जांच किए जाते हैं उन्हीं लैब को बोलते हैं forensic lab. E court for court, e court होंगे इलेक्ट्रॉनिकली यानी कि डिजिटली कोर्ट एक्सेसिबल होंगे, यानी कि आप ऑनलाइन ही केस को दर्ज कर सकते हो, कोर्ट में केस फाइल कर सकते हो। E prosecution for public prosecutor, e prosecution का मतलब ऑनलाइन केस सुना जाए, मुकदमा चलाया जाए। E prison for prison, prisoner के लिए ऑनलाइन मान लो कोई एप्लीकेशन वगैरह डालनी है तो ऑनलाइन सब ये सिस्टम होंगे। तो ये पाँच पिलर होंगे, यानी कि एक जगह जो इन्फॉर्मेशन होगी, मान लो एक जगह इन्फॉर्मेशन आई पुलिस के पास, ये सारी इन्फॉर्मेशन एक ही इन्फॉर्मेशन सारे जगह पे यूज होगी, ई फॉरेंसिक लैब में भी, ई कोर्ट में, ई प्रोसिक्यूशन में और ई प्रिजन के लिए भी। फेस वन में ये इंडिविजुअल आईटी सिस्टम होगा जो इम्प्लीमेंट किया जाएगा और रिकॉर्ड को सभी सिस्टम के लिए इनेबल किया जाएगा। फेज टू में ये प्रिंसिपल है वन डेटा वन एंट्री, यानी कि डेटा एक ही बार एक प्लेटफॉर्म पे एंटर करके सारे और पिलर के लिए वो डेटा सारा यूज किया जाएगा, यानी कि दोबारा से री इंटर करने की जरूरत नहीं होगी डेटा को, एक बार इंटर करके सारा जगह पे वही यूज किया जाएगा डेटा। नेक्स्ट टॉपिक है extended producer responsibility on plastic packaging. Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है ये, और जीएस पेपर वन के लिए भी। देखो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल के नाम से भी जानते हैं, P P P P P P P, तीन बार पी पी, यानी कि ये पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल, यानी कि जो प्रदूषण फैलाएगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो प्रदूषण को कम भी करे। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी मतलब यही है कि जो भी प्लास्टिक से पॉल्यूशन फैला रहा है एनवायरनमेंट में, उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जवाबदेही है कि वो ही उसको पॉल्यूशन को कम करे। अभी ये गाइडलाइंस जारी की हैं और एक्सटेंडेड कर दी हैं प्लास्टिक पैकेजिंग के लिए भी, यानी कि जो प्लास्टिक पैकेजिंग यूज करेगा, जो प्रोड्यूसर है, मान लो कोई कंपनी अपना प्रोडक्ट बनाती है, मान लो कोई टूथपेस्ट बनाती है और उसको प्लास्टिक के पैकेट में उसको पैकेज करती है। अब जो प्लास्टिक टूथपेस्ट तो यूज कर लिया ना दांतों में रगड़ के लोगों ने, अब वो फेंक दिया बाकी का बचा जो प्लास्टिक जिसमें पैक होके आया था, अब उसको इकट्ठा करने की जिम्मेदारी प्रोड्यूसर की होगी। प्रोड्यूसर मतलब जिसने कंपनी ने बनाया प्रोडक्ट, वो कंपनी कलेक्ट करवाएगी उसे और दोबारा से रिसाइकल करे। ये नियम है, ये 2016 के नियम थे प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल, इन्हीं को एक्सटेंड कर दिया है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने, नोटिफाई किए हैं अभी गाइडलाइंस। ये गाइडलाइंस देंगी कि सर्कुलर इकोनॉमी को प्लास्टिक पैकेजिंग वेस्ट के लिए प्रमोट किया जाएगा, स्ट्रेंथन किया जाएगा, यानी कि प्लास्टिक को दोबारा से रिसाइकल किया जा सके। सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब जो यूज किया है उसे दोबारा से रीयूज किया जा सके। प्लास्टिक पैकेजिंग जो बिजनेसमैन द्वारा की जाती है उसको सस्टेनेबल तरीके से रीयूज किया जाए। रीयूज किया जाएगा तो उसका फ्रेश प्लास्टिक का मटेरियल यूज जो होता है उसको रिड्यूस किया जाएगा, यानी कि लोग फ्रेश प्लास्टिक यूज ना करें, उसी को दोबारा से रीयूज किया जाए। ये जो प्रेस्क्रिप्शन होगा इसके लिए मिनिमम लेवल होगा रिसाइकलिंग का कि हर एक प्रोड्यूसर जितना भी वो प्लास्टिक पैकेजिंग यूज कर रहा है कम से कम इतना प्लास्टिक को तो वो दोबारा से रिसाइकल करेगा। इसमें ये गाइडलाइंस होंगी। जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी गाइडलाइंस होंगी ये प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट सेक्टर की डेवलपमेंट को आगे और बूस्ट करेंगी, प्रमोट करेंगी। ये सिग्निफिकेंट है पहली बार तो इसलिए क्योंकि ये गाइडलाइंस क्या है, जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी सर्टिफिकेट है इसके लिए भी गाइडलाइंस हैं इसकी। यानी कि देखो कोई मान लो फैक्ट्री है, ए फैक्ट्री, ये जितना प्लास्टिक प्रोड्यूस कर रही है उतना रिसाइकल कर रही है, यानी कि उससे ज़्यादा भी कर रही है, और जब उससे ज़्यादा कर रही है तो इसके पास ये सर्टिफिकेट मिल जाएगा या कोई इसको सर्टिफिकेट मिल जाएगा गवर्नमेंट द्वारा कि आपके पास ईपीआर का सर्टिफिकेट है, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसको शॉर्टकट में ईपीआर बोलेंगे। ईपीआर का सर्टिफिकेट होगा अगर ये ज़्यादा रिसाइकल कर लेता है, यानी कि जितना ये प्रोडक्ट बना रहा है प्लास्टिक वेस्ट हुई, इसने कलेक्ट करा के दोबारा रिसाइकल कर लिया और उससे ज़्यादा कर लिया जितना ये प्रोड्यूस करता है, जितना ये बनाता है, अब इसके पास ईपीआर का सर्टिफिकेट होगा। अब ये दूसरी कंपनी को भी बेच सकेगा, पैसे ले लेगा दूसरी कंपनी से। मान लो कोई दूसरी कंपनी जितना प्रोड्यूस कर रही है उतना वो रिसाइकल नहीं कर पाई, और इतना रिसाइकल नहीं कर पाई तो ये सर्टिफिकेट ले लेगा, पैसा दे देगा इसे, समझ रहे हो, इस तरह से होगा ये।
इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा? एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सारी डिजिटली प्लेटफॉर्म पे सारी इसकी इंफॉर्मेशन होगी और ट्रैक किया जा सकेगा कि ईपीआर की ऑब्लिगेशन को कौन सी कंपनी फॉलो कर रही है, कौन सी नहीं कर रही है, यानी कि मॉनिटर किया जा सकेगा, ट्रैक किया जा सकेगा। ये गाइडलाइंस जो होंगी इसमें देखो एक इन्वायरमेंटल कंपेंसेशन भी लेवी की जाएगी। लेवी का मतलब इम्पोज करना, टैक्स की तरह इम्पोज किया जाएगा। अगर कोई मान लो पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल को, यानी कि जो ईपीआर, ईपीआर है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो नियम है, रूल्स हैं, उनको नहीं मान रहा है तो उस पर मुआवजा देना पड़ेगा, उसको मुआवजा देना पड़ेगा उसका, कोई भी प्रोड्यूसर है या इंपोर्टर है या ब्रांड ओनर है, उस सबको। ये फंड जो कलेक्ट किया जाएगा, जो भी प्लास्टिक से पॉल्यूशन हो रहा है उस प्लास्टिक वेस्ट को दोबारा से कलेक्ट किया जाएगा, यानी कि सारा जो फंड कलेक्ट किया जाएगा ना, जो इन पे पेनल्टी लगाई जाएगी, जो इनको मानेगा नहीं गाइडलाइंस को, तो वो फंड जो पैसा आएगा गवर्नमेंट के पास, उस पैसा को प्लास्टिक को रिसाइकल करने के लिए यूज किया जाएगा, डिस्पोज करने के लिए, कलेक्ट करने के लिए यूज किया जाएगा, ताकि इन्वायरमेंटली साउंड मैनर में उस प्लास्टिक वेस्ट को डिस्पोज किया जा सके। जो ये गाइडलाइंस होंगी 1 जुलाई 2022 से स्टार्ट हो जाएंगी और पॉल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए, प्लास्टिक वेस्ट से जो पॉल्यूशन होता है उसको पॉल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए इंपॉर्टेंट स्टेप उठाए जाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान स्कीम। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूवल दे दिया है, अनुमति दे दी है कि इसको और पाँच साल के लिए एक्सटेंड किया जाएगा। 31 मार्च 2026 तक ये स्कीम चलेगी, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। ये प्रपोजल जो रखा है इसमें सेंट्रल और स्टेट का दोनों गवर्नमेंट शेयर होगा इसका, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें 8000 के लगभग, 8000 करोड़ के लगभग खर्चा करेगी और स्टेट गवर्नमेंट 4800 के लगभग, आठ, चार हज़ार आठ सौ करोड़ के लगभग खर्चा करेंगी। टोटल खर्चा होगा बारह हज़ार नौ सौ उनतीस। ये खर्चा आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बस इतना पता होना चाहिए कि ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। स्पॉन्सर्ड का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलके इसमें जितना भी एक्सपेंडिचर आएगा, खर्चा आएगा, दोनों मिलके लगाएंगे और दोनों ही मिलके इंप्लीमेंट करेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसको इंप्लीमेंट करेगी, लागू करेगी। ये स्कीम में ये है कि जो भी गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं या कॉलेजेस हैं, उनमें इक्विटी, एक्सेस और एक्सीलेंस को प्रमोट करना है, ये टारगेट है इसका। यानी कि ऐसे एरिया जहाँ पे कोई कॉलेज नहीं है, अनसर्व, जहाँ पे अंडर सर्व एरिया, जहाँ पे कुछ कॉलेज स्कूल वगैरह, मतलब कॉलेज वगैरह, कॉलेज या यूनिवर्सिटी, क्योंकि उच्चतर शिक्षा के लिए ये, स्कूल के लिए नहीं है, कॉलेज वगैरह या यूनिवर्सिटी के लिए है, जहाँ पे एक भी कॉलेज नहीं है, अनसर्व है, या ऐसा एरिया, ऐसा क्षेत्र जहाँ पे एक दो कॉलेज हैं लेकिन वो बेकार हालत में है, या रिमोट रूरल एरियाज हैं, ग्रामीण क्षेत्र जहाँ पे कोई कॉलेज नहीं है, या डिफिकल्टी जोग्राफी, कोई पहाड़ी इलाके, उबड़ खाड़ खाबड़ वाले इलाके हैं उनमें, या लेफ्ट विंग अफेक्टेड एरियाज हैं उनमें कॉलेज वगैरह खोले जाएंगे या उनमें फैसिलिटी डेवलप की जाएंगी।
नॉर्थ ईस्ट रीजन में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट होती हैं, जो टीयर टू सिटीज होती हैं, जो टीयर टू सिटीज पॉपुलेशन के आधार पर बांटी जाती हैं। 2011 की जो सेंसस हुई थी जनगणना, उसमें बांटी गई थी सिटी जनसंख्या के आधार पर टीयर वन टू थ्री फोर फाइव। ऐसे एरिया जिनमें ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो बहुत ही कम है, लो है, यानी कि जिनमें बच्चे स्कूल कॉलेज में, यानी कि कॉलेज और यूनिवर्सिटी में कम जाते हैं। ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो का मतलब यही है कि जहाँ पे बच्चे की अटेंडेंस या एडमिशन कम हो किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में। दूसरा ऐसा है जो मोस्ट डिसएडवांटेज एरियाज है उनमें भी ये कॉलेज यूनिवर्सिटी खोले जाएंगे और उनको प्रमोट किया जाएगा। या सोशली एजुकेशनली डिसएडवांटेज ग्रुप हैं उनका बेनिफिट के लिए ये चलाई जा रही है स्कीम। एस का मतलब यही है जो सोशली एजुकेशनली डेवलपमेंट ग्रुप। इस स्कीम के अंदर स्टेट गवर्नमेंट सपोर्ट करेंगी जेंडर इंक्लूजन के लिए, यानी कि दोनों लड़का लड़की के लिए समान एजुकेशन हो, लड़की के लिए भी एजुकेशन प्रमोट की जाए, इक्विटी इनिशिएटिव हो, आईसीटी बेस्ड हो, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी बेस्ड, और वोकेशनलाइजेशन किया जाएगा, यानी कि कॉलेजों में यूनिवर्सिटियों में क्या दिया जाएगा, स्किल्स प्रोवाइड की जाएगी, दक्षता दी जाएगी, मॉडर्न कॉलेज डिग्री दी जाएगी उन्हें, और दक्षता इस हिसाब से दी जाएगी, मान लो वो कॉलेज पार पास करके निकले, डिग्री लेके निकले, तो जैसा इंडस्ट्रीज में आसपास की कंपनियों में जैसी नौकरी चाहिए उस हिसाब से उनको ट्रेनिंग दी जाए ताकि वो उन्हें जॉब आसानी से मिल सके। स्टेट यूनिवर्सिटीज़ को सपोर्ट किया जाएगा मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन और रिसर्च के लिए, और इन्हें ग्रांट दी जाएगी कॉलेजों कॉलेजों को, जो एक्रीडिटेड या नॉन एक्रीडिटेड यूनिवर्सिटीज़ हैं या कॉलेजेज हैं उनको स्ट्रेंथन किया जाएगा, प्रमोट किया जाएगा। एक्रीडिटेड का मतलब है जिनको ग्रेडिंग दी जाती है, जिनको ग्रेडिंग दी जाती है कि ये कॉलेज अच्छे हैं या सही है, ए प्लस प्लस से लेके डी तक ग्रेडिंग दी जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपोनिया अपनोविया। ये एक डिसीज है, डिसीज बीमारी। अभी ये न्यूज में इसलिए आई, बप्पी लहरी जो सिंगर थे ना, अभी कुछ दिन पहले मर गए, दो तीन दिन पहले, 69 की एज में, इस बीमारी से ही पीड़ित थे, इस बीमारी की वजह से मरे हैं ये बप्पी लहरी जी। ये हैं भाई साहब बप्पी लहरी जी, सोने की दुकान कहा जाता है इन्हें, ये सोना पहनते हैं, बहुत ज़्यादा गोल्ड पहनते थे, अब तो चले गए। ये जो बीमारी है ओ एस ए, ये डिसऑर्डर क्या है, पर्सन की ब्रीथिंग सिस्टम में डिसऑर्डर हो जाता है, कभी उसकी सांसें रुक जाती हैं फिर स्टार्ट हो जाती हैं। ये जो भाई साहब ये सिस्टम है नाक का सांस लेने वाला, इसके गले में जो थ्रोट सिस्टम है, यहाँ पे गले में कुछ पार्ट होते हैं, गले के पार्ट, उनमें स्टॉपेज लग जाती है, एक तरह से सांस लेने में परेशानी हो जाती है उसको। थ्रोट की जो मसल्स हैं वो सिकुड़ जाती हैं, अपर एयरवे रिलैक्स हो जाता है, स्लीप के दौरान ये ब्लॉक हो जाती हैं, सोने के दौरान ब्लॉक हो जाती हैं। और ये किस कारण से होता है, मेनली होता है ओबीस मैन को। ओबीस का मतलब जो मोटा आदमी होता है, और बप्पी लहरी जी मोटे थे। और ये महिलाओं में कम होती है, लेकिन उनमें भी होती है, लेकिन महिलाओं में कम होती है, लेकिन पुरुषों में ज़्यादा होती है। और उन पुरुषों में जो ओबीस हैं, मोटे हैं, जिनमें एक्स्ट्रा फैट है, उनके जो लेरिक्स और फेरिक्स, ये थ्रोट की मसल्स हैं। थ्रोट मतलब गले की मांसपेशियां होती हैं, ये पार्ट है मांसपेशियां, लेरिक्स और फेरिक्स, उनमें फैट जम जाती है। फैट की वजह से जब सोते टाइम पे उनकी सांस कम हो जाती है और ब्लॉकेज हो जाती है। इसकी वजह से देखो ऑक्सीजन लेवल भी बॉडी में कम हो जाता है, उन्हें हार्ट अटैक भी हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है उन्हें। इसकी वजह से ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज हो सकता है। हार्ट जो रिदिम है, हार्ट रिदिम जो हार्ट दिल धड़कता रहता है, वो एनॉर्मल एबनॉर्मल हो जा हो सकता है, यानी कि बिगड़ सकती है हार्ट बीट है जो, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर भी हो सकता है। इसकी वजह से, इस बीमारी की वजह से और ज़्यादा ओबेसिटी बढ़ सकती है, यानी कि मोटापा और ज़्यादा बढ़ जाता है। कभी कभी ऐसा हो जाता है, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट भी हो सकता है कि जब ये बीमारी होती है ना, तो बंदा जब ड्राइविंग करता रहता है, ड्राइविंग के दौरान उसे डॉज ऑफ हो जाता है। डॉज ऑफ मतलब नींद के झटके आने लगते हैं, झपके आने लगती हैं, आंख लगने लगती हैं। इसकी वजह से रोड एक्सीडेंट भी बढ़ सकते हैं और ये कॉमन कारण माना जाता है यूएसए में। अमेरिका में ओएसए डिसीज़ की वजह से रोड एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं। और जिसको ये बीमारी होती है ओएसए नाम की, इसको स्नोरिंग भी बहुत ज़्यादा हो सकती है। कॉमन सिम्टम भी हो सकते हैं कि उसे बहुत ज़्यादा स्नोरिंग हो। स्नोरिंग का मतलब खर्राटे लेना, सोते समय पे खर्राटे लेते हैं ना बहुत सारे लोग, तो स्नोरिंग के सिम्टम होते हैं कि जब इसको बीमारी, किसी को भी बीमारी होती है कि उसको बहुत ज़्यादा स्नोरिंग होती है, खर्राटे। इसका ट्रीटमेंट क्या है? ये थेरेपी इसका ट्रीटमेंट होता है, best method continuous positive airway pressure, C PAP नाम की थेरेपी है इसके लिए, ट्रीटमेंट के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है लाभार्थियों से रूबरू। ये प्रीलिम्स और जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है। बस आपको इसमें यह याद रखना है कि ये स्कीम किसने लॉन्च की और किस लिए। Ministry of housing and urban affair ने लॉन्च की है ये स्कीम। इस स्कीम का मकसद ये है, ministry of housing and urban affair का ये टारगेट है 2022 तक सभी के लिए घर बना के देना है, जो गरीब से गरीब लोग हैं, पुअर पीपल। तो किसके लिए घर बना है, नहीं बना है, उनसे रूबरू होना, उनसे पूछना, यानी कि लाभार्थियों का मतलब बेनिफिशियरी, जिनके लिए घर बनाया जा रहा है उनसे मुलाकात करेंगे और वर्चुअली मुलाकात करेंगे, वर्चुअली मुलाकात किया जाएगा। ये आज़ादी का अमृत महोत्सव है, उसी का पार्ट है लाभार्थियों से रूबरू। इसमें वर्चुअल या ऑनलाइन कैंपेन है, ये अभियान है जो चलाया जा रहा है। इसमें जो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर, अर्बन आवास योजना है जो, उसके अंदर जो घर बनाए जा रहे हैं उनके द्वारा बेनिफिशियरी हैं, उनके द्वारा बेनिफिशियरी से जो लाभार्थी हैं जिनके घर बनाए जा रहे हैं उनसे इंटरेक्शन किया जाएगा, कॉन्टैक्ट किया जाएगा और उनसे पूछा जाएगा कि उनकी हाउसिंग हाउसिंग वगैरह जो हाउसिंग कंस्ट्रक्शन हो रहा है वो जल्दी से हो और जल्दी से कोई प्रॉब्लम हो तो उसका निपटारा हो। सेलेंट फीचर यानी कि विशेषता इसकी ये है, इसमें 25 से 30 मिनट तक उससे इंटरेक्शन किया जाएगा, लाभार्थियों से पूछा जाएगा। फाइव अर्बन लोकल बॉडीज के फाइव बेनिफिशियरी चूज किए जाएंगे और उनसे पूछा जाएगा, रूबरू किया जाएगा, वर्चुअली ऑनलाइन मीटिंग की जाएगी उनसे। इसकी एक्सपेक्टेड आउटकम ये जताई जा रही है कि इससे क्या है, जो भी बॉटल नॉक, जो कोई परेशानी आ रही है घर बनवाने में या कोई चुनौतियां चैलेंजेस हैं, उनको एड्रेस किया जाएगा, ताकि हाउसिंग फॉर ऑल का जो ये कंसेप्ट है 2022 तक सभी के लिए घर हो, सभी के लिए घर बनाया जा सके, कोई परेशानी है उसका निपटारा किया जा सके। तो ये थे आज के टॉपिक।